नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। दोस्तों, Punjab and Haryana high court ने एक बहुत ही महत्वपूर्ण फैसला सुनाया है, कर्मचारियों से संबंधित है। आइए जान लेते हैं क्या कुछ इसमें बताया गया। देखिए, यहाँ पर अगर पूरा जो है विषय मैं आप लोगों के सामने बताने की कोशिश करूं तो यहाँ पर एक कर्मचारी था हरियाणा पुलिस में जो लगा हुआ था अनुबंध आधार पर स्टार्टिंग में, ठीक है। तो वो कुक था, यानी कि जो है हरियाणा जो पुलिस अकादमी है मधुबन के अंदर, वो कुक था, खाना बनाने वाला था। उन्नीस सौ पचानवे से वो लगा हुआ था अनुबंध के आधार पर। बाद में 2016 में दोस्तों उनकी जो है मृत्यु हो जाती है किसी कारण से, ठीक है। लेकिन मृत्यु होने से पहले दोस्तों उनको 2006 में पक्का कर दिया जाता है सरकार के द्वारा, उनकी जो सेवा उसको नियमित कर दिया जाता है 2003 से, यानी कि बैक डेट से उनको नियमित कर दिया जाता है तीन साल से, ठीक है। यानी कि 2006 में पक्का होता है, लेकिन उनकी पक्का होने की जो डेट है वो 2003 से लागू की जाती है एक तरह से, ठीक है। तो बाद में उनकी जो मृत्यु होने के बाद दोस्तों उस समय जो कर्मचारी के जो आश्रित थे उन्होंने उस, जो उनको वित्तीय लाभ दे दिया जाता है। लेकिन वित्तीय लाभ देने के बाद दोस्तों उनके जो बच्चे हैं यहाँ पर उन्होंने उनमें से एक ने जो है नौकरी की भी एक तरह से अपील की कि उनको जो अनुकंपा के आधार पर नौकरी दी जाए। तो इसी मैटर को लेकर वो हाई कोर्ट तक पहुंचे थे। लेकिन दोस्तों हाई कोर्ट ने यहाँ पर फैसला सुनाया है कि अगर आपने वित्तीय लाभ ले लिया है, यानी कि वहाँ पर जो राशि थी मृतक परिवार को जो राशि दी गई वित्तीय लाभ ले लिया है, तो आप अनुकंपा के आधार पर नौकरी का दावा नहीं कर सकते। तो यहाँ पर ये फैसला, अहम फैसला दोस्तों हाई कोर्ट ने, Punjab and Haryana high court ने सुनाया है। देखिए यहाँ पर क्या कुछ कहा है, यहाँ बताया गया है यदि अनुकंपा के आधार पर नौकरी का आदेश दिया तो दोहरा लाभ होगा, यानी कि कर्मचारी को दोहरा लाभ जो आश्रित है उसको दोहरा लाभ नहीं दे सकते। या तो ये मतलब कहने यही होगा यहाँ पर कि या तो आप वित्तीय सहायता ले लीजिए, यानी कि पैसा ले लीजिए, या फिर अनुकंपा के आधार पर नौकरी ले लीजिए। यहाँ पर ये बात निकल कर सामने आती है। मृतक की पत्नी के ने जो लिए थे वित्तीय लाभ, अब बेटे ने अनुकंपा के आधार पर मांगी थी नौकरी। तो दोस्तों उस समय जब कर्मचारी की मृत्यु हुई तो बेटा जो जो है नाबालिग था, यानी कि नौकरी के एक तरह से काबिल नहीं था, एज कम थी। तो अब वो जो बड़ा हुआ तो उन्होंने नौकरी का दावा यहाँ पर किया था, नौकरी का जो है लाभ देने के लिए इन्होंने अर्जी लगाई थी। लेकिन हाईकोर्ट ने दोस्तों उसको निरस्त कर दिया, क्योंकि इसे हाईकोर्ट का मानना है कि इसके दोहरा लाभ कर्मचारी के आश्रितों को मिल जाएगा, क्योंकि उन्होंने वित्तीय सहायता ले ली है तो अब नौकरी लेने के हकदार नहीं है, ठीक है। तो ये अहम फैसला सुना है हाई कोर्ट ने। बाकी आपका अपना क्या विचार है इस विषय पर जरूर कमेंट्स बॉक्स में शेयर करें। तो ये छोटी सी अपडेट आप लोगों ने थी। अगर आप भी चाहते हैं हरियाणा में एजुकेशन से रिलेटेड kache karmchari जुड़ी खबरें समय पर पाना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। Thank you very much.